मैं Jitendra Sharma GS for competition में आपका स्वागत करता हूं और आज का हमारा सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है tablighi jamaat. Tablighi Jamaat को लेकर बहुत ज्यादा चर्चे में है इस समय और लोग भी ये जानना चाहते हैं, खासतौर से स्टूडेंट भी जानना चाहते हैं कि आखिर ये tablighi jamaat है क्या। मैं इसमें आपको बताने जाना बताने जा रहा हूं कि tablighi jamaat की स्थापना कब हुई थी, किस वर्ष हुई थी और आखिर ये रियल में है क्या। चलिए स्टार्ट करते हैं। tablighi jamaat की बात करें तो tablighi का मतलब होता है अल्लाह की बातों का प्रचार प्रसार करना, यानी अल्लाह ने जो भी बातें कही हैं उन बातों को समाज में प्रचार प्रसार करना ही इसका मतलब होता है tablighi. जबकि अगर हम jamaat की बात करें तो jamaat का मतलब होता है समूह, यानी कोई भी समूह को jamaat कहा जाता है, यानी ईश्वर की कही बातों का प्रचार प्रसार करने वाले समूह को tablighi jamaat कहते हैं। यहां पर हजरत nizamuddin में जो tablighi jamaat है, बेसिकली अल्लाह या ईश्वर की बातों को प्रचार प्रसार करने वाला समूह ही tablighi jamaat है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये इस्लाम को मानते हैं। माना जाता है कि दुनिया भर में इस jamaat के करीब 15 करोड़ सदस्य हैं। नोट कर लीजिए, 15 करोड़ के आसपास दुनिया भर में इसके सदस्य हैं। भारत में tablighi jamaat की शुरुआत 1927 में मोहम्मद इलियास अल कांधलवी ने किया था। यहां पर इसकी स्थापना जो हजरत nizamuddin में जो tablighi jamaat है, इसकी शुरुआत 1927 में मोहम्मद इलियास अल कांधलवी ने इसकी शुरुआत की थी, जबकि भारत में यह हरियाणा के नूंह जिले से शुरू हुआ था। यानी tablighi jamaat की जो शुरुआत हुई थी, बेसिकली शुरू में ये हरियाणा के नूंह जिले से शुरू किया गया था। आगे चलकर इसने हजरत nizamuddin में अपनी संस्था पूरी तरह से स्थापित कर ली थी। इस jamaat के छह उसूल हैं जिन पर ये चलता है। ये है कलीमा, दूसरा सलात, तीसरा इल्म, चौथा इकराम ए मुस्लिम और इखलास ए नियत और दावत और तबलीग। ये छह नियमों पर पूरी तरह से jamaat चलता है। दिल्ली के nizamuddin में इस jamaat का हेडक्वार्टर है, जबकि ऐसा माना जाता है कि tablighi jamaat का सबसे बड़ा जलसा बांग्लादेश में आयोजित होता है। वैसे वैसे भारत और पाकिस्तान में भी इसका सालाना जलसा होता रहता है। आई होप फ्रेंड्स कि आपको इस tablighi jamaat के बारे में पूरी जानकारी मिल गई हो। मैं एक बार फिर से लिख देता, समझा देता हूं। tablighi jamaat यानी कि अल्लाह की बातों का प्रचार प्रसार करने वाले समूह को ही tablighi jamaat कहते हैं। भारत में इसके लगभग लगभग 15 करोड़ सदस्य हैं। इस भारत में tablighi jamaat की शुरुआत 1927 में मोहम्मद इलियास अल कांधलवी ने किया था। भारत के हरियाणा के नूंह जिले से इसकी शुरुआत हुई थी। छह उसूलों पर चलता है: कलीमा, सलात, इल्म, इकराम ए मुस्लिम, इखलास ए नियत और दावत और तबलीग, जबकि हजरत nizamuddin में इसका हेडक्वार्टर है। tablighi jamaat का सबसे बड़ा जलसा बांग्लादेश में, जबकि भारत और पाकिस्तान में भी इसका सालाना जलसा होता है। आई होप कि आपको दी गई बातों से आप बहुत ही अंडरस्टैंड किया हो। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि ऐसे आपको इन्फॉर्मेशन मिलते रहें। Thank you and take care.